अपनी पढ़ाई को एकदम जड़ से खत्म कर दें, ऐसा बिल्कुल मत करिएगा। अगर आपकी लगातार कभी होता है कि टीचर आपको क्लास के अंदर उठा देता है, आप वीक क्वेश्चन में भी डम बन जाते हो, तो आपके लिए अभी टाइम है, तो 20% आप जो है अचीव कर सकते हो। एक सब्जेक्ट इनफ है आपकी क्लास में आपको आपकी इज्जत वापस दिलाने के लिए। summer vacation आ चुकी है और आपके आसपास पूरी तरीके से वेकेशन मोड ऑन होगा। गर्मी बढ़ रही है, एसी काम नहीं कर रहा, कूलर काम नहीं कर रहा, पसीने छूट जा रहे हैं, लेकिन इसके अंदर भी आपको अपने एग्जाम के पसीने छुड़ा देने हैं। क्या क्या करना है इस summer vacation को अपना बेस्ट summer vacation बनाने के लिए और खुद के लिए एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन बिल्डअप करने के लिए, अपने एग्जाम्स के लिए आज की इस वीडियो के अंदर मैं सारी चीजें आपको बता दूंगा। स्टार्ट करते हैं पांच पॉइंट्स के साथ। सबसे पहले हम लोग देखते हैं पांचवा पॉइंट, क्या ऐसी चीज आपको करनी चाहिए। देखिए, बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि summer vacation के अंदर हम अपना पूरा का पूरा कोर्स खत्म कर दें, हम अपनी पढ़ाई को एकदम जड़ से खत्म कर दें। ऐसा बिल्कुल मत करिएगा, मैं आपको पहले बता दे रहा हूं। क्यों? क्योंकि आपकी क्वालिटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, सबसे जो स्ट्रांग पॉइंट होता है उसका स्टार्टिंग का एक स्ट्रांग फाउंडेशन बिल्डअप करना। जो स्टार्टिंग के 30% Syllabus होता है, अगर उस पर आपने अच्छी फाउंडेशन बिल्डअप की तो आपका पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंदर हमेशा कॉन्फिडेंस अप रहेगा। जो जो चीजें आपकी स्टार्टिंग के 30 टू 40% ऑफ द syllabus है, उसको एकदम बेस्ट तरीके से पढ़ाई करिए, उसको एकदम निचोड़ डालिए। निचोड़ने का मतलब क्या हुआ कि उसका चैप्टर को एक बार रीड करिए, दूसरी बार रीड करिए, तीसरी बार रीड करिए, उसके एक्सरसाइज के पीछे के क्वेश्चंस लगा लीजिए, पीवाईक्यू के क्वेश्चन लगा लीजिए, किस तरीके के क्वेश्चंस पढ़ आते हैं वो लगा लीजिए, अपने टीचर से अच्छी रेफरेंस बुक पूछिए और उस पर जानने की कोशिश करिए कि क्या-क्या चीजें हमें इस, इस चैप्टर्स को अच्छी तरीके से प्रिपेयर करने के लिए पढ़ना है। तो आपकी जब क्वालिटी मैटर करती है तो आपको एप्रिसिएशन मिलता है और आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है और आप बढ़िया तरीके से उस सब्जेक्ट को आगे ले जा पाओगे। बात करते हैं चौथे पॉइंट की तरफ। तो चौथा है जो आपका बड़ा इंपॉर्टेंट है। आज की डेट में दिन भर में फैमिली में हर कोई रहता होगा, आपके सिबलिंग्स की भी छुट्टी होगी, घर में हर कोई जो है हंसी मजाक का माहौल बना रहता है, टीवी देखना होता है, आईपीएल को शाम आ, शाम को आईपीएल आता है उसको भी देखना रहता है। लेकिन इस पॉइंट पे क्या ऐसा किया जाए, मम्मी के साथ बैठ के बहुत सारे लोग अनुपमा भी देखते होंगे। तो सिंपल सी मैं आपको एक बात बता दे रहा हूं कि भाई इस टाइम को अच्छी तरीके से यूटिलाइज करने के लिए आपको अनुपमा नहीं छोड़ना है, लेकिन मॉर्निंग टाइम जो होता है उस टाइम पे बहुत सारे लोग सो रहे होते हैं, इवनिंग टाइम पे लोग बाहर चले जाते हैं, कभी कदार आप लोग थोड़ा बहुत बाहर जाना बंद करके और क्या कर लीजिए, यहाँ पे एटलीस्ट 2 आवर्स की एक अच्छी प्रोडक्टिव स्टडी कर लीजिए और यहाँ पे एटलीस्ट 1 आवर की अच्छी प्रोडक्टिव स्टडी कर लेंगे तो ये सेल्फ स्टडी का 3 घंटा मिल जाएगा। और ये 3 घंटा इवेंचुअली जब आप 30 डेज के बाहर जाओगे तो बहुत वैल्यू ऐड करके देगा आपको। तो आपको क्या करना है समझ में आ गया। मॉर्निंग और इवनिंग में आपके जो वीक सब्जेक्ट्स हैं उसको टाइम देना स्टार्ट कर दीजिए। वीक को जो है अपना स्ट्रॉन्ग पॉइंट बनाने का टाइम आ गया है, अपने सारे वीक जोन्स पे काम करिए। और इसको करने के लिए आपको, जैसे आपको लगता होगा मॉर्निंग में पढ़ाई नहीं हो रही, चीजें नहीं हो रही है, तो उसके लिए आप लोग कमेंट कर दीजिएगा ऐप, मैं आपको एक ऐसा ऐप दे दूंगा जिसके अंदर आप खुद को लगातार ट्रेन कर सकते हो प्रोडक्टिव होने के लिए, जिससे आप सभी लोग 20-20, 25, 30-30 मिनट खुद को ट्रैक करके, फोन अपना साइलेंट करके अच्छी तरीके से पढ़ाई कर पाओगे। ठीक है, बात करते हैं तीसरे स्टेप की। बहुत सारे लोगों को प्रोजेक्ट्स मिलते हैं, प्रोजेक्ट्स के मार्क्स भी होते हैं, वेटेज भी होता है, फाइल्स वर्क आपके पास बहुत सारे होते हैं, प्रैक्टिकल के लिए खुद को प्रिपेयर करना होता है। गलतियां यहाँ पे ये कर देते हैं, सोचते हैं यार summer vacation में अभी सब कुछ कर लें, इसको बाद में देख लेंगे, दोस्तों जब मेरा दोस्त बना देगा उससे उठा के छाप लेंगे या कहीं और से। मैं आपको एक सिंपल सी एडवाइस देना चाहूंगा कि इसके ऊपर खुद से थोड़ी मेहनत कर लीजिए। अगर दोस्त का बन गया तो उससे भी बोल दीजिए मदद कर दे, और एक दूसरे को म्यूचुअली आप लोग हेल्प करिए और वहां पे एक के बाद एक खुद के प्रोजेक्ट्स खत्म कर दीजिए। क्यों? क्योंकि अभी आप अगर प्रोजेक्ट को खत्म कर दोगे तो आप सिक्योर कर लोगे अराउंड 20% ऑफ द मार्क्स अपने एग्जाम के लिए फाइल वर्क से, क्योंकि ये आपका 80 टू 20 का रेशियो डिवाइडेड होता है। तो 20% आप जो है अचीव कर सकते हो केवल और केवल इन चीजों को, तीसरे पॉइंट को फॉलो करके। सेकंड पॉइंट है आपके जितने भी पीवाईक्यूज हैं अभी से उनसे फ्रेंडली होना स्टार्ट कर हो जाइए। अपनी किताब को लीजिए, छाती से लगा लीजिए। सिंपल सी चीज है कि यहाँ पे पीवाईक्यूज बहुत इंपॉर्टेंट रोल। मैंने आपको क्या कहा था, 30 टू 40% ऑफ द syllabus पे आपको क्या करना है, फोकस करना है। उस 30 टू 40% के पीवाईक्यूज को अच्छी तरीके से अभी से लगाना स्टार्ट कर दीजिए। उसके लिए आप क्या कर सकते हो, द चीट कोड, computer के लिए आप लोग द चीट कोड ऑर्डर कर सकते हो। जो लोग क्लास 11 ट्वेल्थ में हैं वो लोग द बाइनरी कोड आ चुकी है उसको ऑर्डर कर सकते हो, और उसके अंदर आपका डिटेल तरीके से सारी चीजें दी गई हैं। बात करते हैं लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट का, क्या आपको करना है, सभी लोग इधर देख लीजिए। देखिए, आपको जब भी कभी summer vacation के बाद वापस जाओ तो मैं चाहता हूं आप लोग एक स्ट्रांग पॉइंट लेके जाओ। तो उसके लिए आप क्या करो कि अभी से सोच लो किसी एक सब्जेक्ट के ऊपर पूरी जान लगा देंगे, पूरा डेडिकेशन दे देंगे उसको। कुछ नहीं तो डेली आप जो है एक आवर का टाइम निकाल के उसको दोगे ही दोगे, जिससे वो आपका क्या बन जाए, एक स्ट्रॉन्गेस्ट सब्जेक्ट बन जाए। एक सब्जेक्ट इनफ है आपकी क्लास में आपको आपकी इज्जत वापस दिलाने के लिए। अगर आप वीक स्टूडेंट रहे हो, अगर आपकी लगातार कभी होता है कि टीचर आपको क्लास के अंदर उठा देता है और आप अच्छे क्वेश्चंस को नहीं वहां पे नहीं सॉल्व कर पाते हो, आप वीक क्वेश्चन में भी डम बन जाते हो, तो आपके लिए अभी टाइम है, सिंपल सी चीजें, एक स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट बना लीजिए और खुद की जो इज्जत गई है उसको वापस ले आइए। उसके लिए बच्चे क्या करना है, आपको अपने टीचर के पास, आपको लगता है जो टीचर आपको बेस्ट गाइड कर सकता है, आपको हमसे लगता है आप हमारे पास आइए, जो भी टीचर आपको लगता है आपको बेस्ट गाइडेंस दे सकता है उसके पास जाइए, बोलिए कि सर कुछ भी आप बताओ, मैं आपका अर्जुन बन जाऊंगा, आप मेरे कृष्ण बन जाइए, आप सिंपल सा मुझे गाइड कर दीजिए और मुझे इसको अपना स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट। और ये लास्ट ईयर एक स्टूडेंट ने ये स्टेटमेंट बोला था और उसने summer vacation के अंदर अपनी computer को बहुत स्ट्रांग किया था। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, अपनी वापस से जो इमेज है उसको अच्छी करिए और एक सब्जेक्ट इनफ है उसको स्ट्रांग बना लीजिए, और आप जो कॉन्फिडेंस लेके जाओगे summer vacation के बाद वो आपके बोर्ड एग्जाम तक के लिए हमेशा काम आएगा। बस एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा कि आईएससी और ICSE दोनों का computer के बैचेस जो है ऑलरेडी आपके ICSE Connect के ऊपर चल रहे हैं। आप सभी लोग ICSE Connect ऐप डाउनलोड करके उसको जाके इनरोल कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता रहा हूं कि हमारा टारगेट है जून एंड तक उसके अंदर पूरा कोर्स हम ICSE के अंदर खत्म कर देंगे, जिससे आपके पास रिवीजन के लिए 2 से 3 बार आराम से मौका मिलेगा, डाउट खत्म करने के लिए आपके पास आराम से मौका मिलेगा। आप सभी लोग computer को एक स्ट्रांग सब्जेक्ट बना सकते हो, जिससे क्लास में सभी लोग डरे रहते हैं, वो आपका स्ट्रॉन्गेस्ट सब्जेक्ट होगा और पूरी क्लास को आप गाइड कर सकते हो और मेरा नाम रोशन कर सकते हो। तो आप सिंपल सा एक काम कर लीजिए भाई, अभी से स्टार्ट हो जाइए और अपनी तैयारी बढ़िया तरीके से स्टार्ट कर दीजिए। और कोई भी दिक्कत परेशानी रहे तो प्लीज नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। तो आप लोग को और कौन सी वीडियो चाहिए, किस टॉपिक पे चाहिए, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। So fine, all the best, thank you. Prateik Sharma signing off, bye bye everyone.